नवस्कार बिहार 24 सच से सामना देख रहे सवी दर्शकों का अविनांदन मैं हूँ कन्धिया टाकुर। आज मैं आपकी मुलाकत हमारे स्टूडियो में सांसद रामप्रित मंडल जी पहुँचे हैं आप जानते हैं उनको पात सालों से देख रहे हैं जन्जारपूर लोकसभा का गठन 1972 इस भी में हुआ है कुल 13 बार यहां चुनाव हुआ है जिस चुनाव में सभी सांसद जीत करक लोकसभा में पहुँचे हैं लेकिन इनके जीत में एक विशेस बात जुरी हुई है कि जब 2019 में इन्होंने चुनाव लरा जद्यू की टिकट पर मान्निय मुख्यमंत्री नितीश कुमार के प्रिये पात रहे हैं उन्होंने ही इन्हों लोकसभा का टिकट दिया था यह कोट एक ऐसा प्रतिसथा तो लोकसभा जन्दारपुर में एक इतियास क्याम है मैं रामपृत मंदल जी का स्वागत करता हूं सर अब को भी स्वागत है मैं अपने दिल से आपको धन्यवाद देना चाहता हूं लिजर जालना चाहेंगे पांच साल लगवग भी तने को है अब लोगसभा चुनाव कुछी दिनों में होगी इन पांच सालों में कौन सा ऐसा काम आपने किया जिस पर आपको आजन्म या अभी भी गर्ब महसूस होगा जो हमारा ये बहुत ही अच्छा काम था गर्ब महसूस किया यह कौन सा काम होगा से काम तुम्हें बहुत सारे किया लेकिन कुछ काम ऐसा है जो हमारे लाइफ में हमारे जिंदगी में जब तक स्यस बचा हुआ जिंदगी है तो कभी भूलने लाइक नहीं है और हमेशा याद रखने का चीज है जैसा कि मैं आपको बता रहा हूं सबसे प तो 15 मार्च 20 मार्च 2020 को मैंने प्रधान मंत्री जी को अपने कोस से एक करोर रुपया अनुदान रासी कोविड के लिए पुरा एक करोर रुपया मैंने लिखा था उसके बाद बहुत सारे मान्य ने लिखना शुरू किया एक तो लाइफ का बहुत बढ़ा यादगार पल था उसके में और याद रखने लाइक है कि जैसे आप सब जानते है कि डिली से जैनगर जैनगर से बदरी वाज जो नेपाल जाती है तो लोगों का बहुत बढ़ा सपना था जैसा कि आपको मालूम होगा कि हिंदुस्तान मे चेत्र बासियों के लिए वियार बासियों के लिए बहुत बड़ी सुवाग की बात है एक तो यह पल है कि मैं जिन्दगी में हमेशा याद रखूँगा दूसरा है कि जंजार पूर्चे लौखा भाया अंधरा ठारी भचसपति नगर जो अभी संपूर होने के कगार पर है हाँ एक दो दिन पहले मिटिंग भी हुई थी उसके लिए मैंने जंजार पूर्चे लौखा के लिए करीब करीब 6-7 बार मानिये रेल मंत्री मानिये प्रधान मंत्री जी से गौहार लगाया था कि कम से कम जो बच्चे लौखा च्छेत्र के पायदा हुए है साथ साल का हो करें लेकिन वो टीवी पर रेल गारी को देखता है उसका बहुत बदा सपना है वे सब्सक Visual हमारे लिए वो Works का फेल मानिये प्रव करने परदान मंत्री जी दिन और हमारे से लौखा लाइन का उधगाटन जहां तक मुझे यार है चोटी लाइन में 10 नमंबर 1976 को हुआ था जब यहां के रेल मंतरी ललित नायन मिस्राजी थे उन्हीं के समय यह हुआ था काफी समय से बड़ी लाइन बन रही थी और बड़ी लाइन बनने के बाद अब आपका यह परियास तो सराहिया है और दूसरा जनगर से आपने बताया बरदी बास के लिए नेपाल के लिए इस रेल लाइन को तो आप याद रखेंगे ही इसके अलावाद जब डेल की बाद चली है तो एकात आदमी हम जब कभी भी इंटर्वी लेने के लिए कहीं जाते थे तो हमको कुछ ऐसे लोग मिलते थे जो बता रहे थे जिकी सांसच जी के पास गेलों हमरा टिकट नहीं भेल चला है तो उनका हम मेसेज वाटसाप पर क्या दे लिया वह हमना फटसाप कनफर्म करा देल की ऐसा कितना लोग आते थे आपके जी ऐसा है कि माने कनेया जी मैं बताओं आपको कि 9,366 लोगों को अभी तक हमने टिकट पास सालों में कनफर्म कराए जो हमारे पीए जो है वो हम रजिस्टर एक मेंटेन करते हैं यहां से लोग हमारे पास वाटसाप करते हैं यह नार नमर उसी वक्त हमारे रेलवे में एक कराए हैं इतने लोगों का कनफर्म हुआ है यह भी पल हमारे जहन में जब तक मैं रहूंगा या लोग इतनी जो रहेंगे जिनको में कनफर्म कराया हूं वह याद रखेंगे बताते हैं हमको जी और बीच में चीज़ और काना चाहता हूं जहां तक रेल का आपने सवाल किय भी टाधा था लौका नेपाल से सटा हुआ है लोगों को बोडर पर है जिए लोगों को लहान बजार में जाकर करके लान में एक अखा अस्पतार है जर्मनी के सवयोग से नेपाल में बश्तित है और बहुत फेमस है जब मैं जाता था कभी अपने चेतर पे घुमने की कंप्लेंड रहता था कि रेलवे लेंड कब चालू होगी तो यह भी मैं बता दो मेरा लगाओ अब आते हैं रेलवे से हटकर अन्य योजना उपर कुछ ऐसी योजना है जो प्राय संसद नहीं कर पाते थे जैसे नवरत्म कंपणी की प्रोफिट की कोई योजना होती थी ठीक समको नाम नहीं याद रहा है जो आपने कुछ काम किया है उसके बारे हमारे दर्सकों को बताएंगे तो अच्छा नहीं मैं बहुत शॉट में आपको कहना चाहता हूं मतलब होता है corporate social responsibility इसमें भारत सरकार का नियम है कोई भी कंपनी भारत सरकार का जो corporate section section है वो अगर पैसा profit में जाती है तो उसमें से 2% गरीबों में उनको बढ़ना है इससे पहले हो सकता है जैसा मुझे पता चला है कि कोई वैसे कार्म नहीं किया थे social responsibility का CSR का मेरी जनकारी में नहीं हुआ था मुझे भी मालूम ने CSR fund से मैं लोखी के बोडर पर नेपाल लोखी परखंड में एक नारी बोल के जगह है वहां गाए माता है कम से कम 300-400 माता है का संख्या है बहुत लोग स्मगलिंग करके नेपाल ले जाते तो वहां पकर करके SSB वहां के लोग जनता उस केंप में रखते हैं तो हमने CSR से उटको कंपनी और BPCL तीन-चार कंपनिया है पोल इंडिया है सब लोगों से आगरा किया Finance Corporation of India है सब लोगों ने 40 लाग करीब करीब शंचन किया और बहुत जल्दी बनने जा रहा है उसका उद्गाटर हो चुका है ये तो जी हुई सोशल रिस्पॉंस्विलिटी की एगव साला जी आरो जो रन्निंग वाटर बच्चों के पिलाने के लिए भीतर इंचार सो फिट नीचे जाकर को जो समर्चेबल उसमें सिस्टम है तो आरो का सिस्टम हमने गोगाडिया ब्लॉक में एक ब्रहंपूर गाउव है दियोर ब्र सतर प्रस्तावित है जो हमने चाहब सो आज भी बात किया है इंसे उनों सी जिवहीं मिलेगा पॉल इंडिया भारत का नौरत्म कंपनी है वह भी सतर आरो उसी प्रकार की जिसके कीमत दस बारा लाग है तो भारत सरकार के सुशन से ओभी हम लगाने जा रहे हैं कुछ हमने CSR से लाइटें लगाए लाइट जो तोलर सिस्टम अभी लगा है खजोली परखंड में लगा है लोकी में लगा है कुटोना में लगा है बहुत सारे जगों लगा है उसके बाद सानु सुचित जाती महादली टोला में मैंने कंप्यूटर दिया हूं 25 इतना डिटेल आपके प इंदोस्तान पेपर के माध्यम से 26 आरिक जोवी काम अमने 5 साल में किया है उसका पुरा डिटेल आपके द्वारा कि सोजन से पेपर के माध्यम से हमारे जनता समानित भी मालिक जनता है जनता जनार्दन के पास जाएंगे ताकि उनको पता चलेगा मैं क्या काम पांच साल का बहुत बहुत धन्यवाद आपको और आगे बढ़ते हैं थोड़ा साइस काम के लिए जैसे एक प्रधानमंत्री का बहुत बड़ा योजना था वह स्वास्त भीमा का योजना था जिसमें लोग उसमें कितना आपने कर्च किया है और आपके लोग अचानक मेरे पास आये हैं मैं डाटा क्लेक्ट करके नहीं रखा हूं लेकिन मैं इतना अस्वस्त आपको करना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री जो आपको आयुसमान भारत के तो गंभीर विमारी के लोगों को मदद करते हैं उस माध्यम से करीब पांच करूर से ज्यादा रु का हुआ ब्रेन हेमरेज का हुआ कैंसर का हुआ बहुत सारी गंभीर विमारियों के आधर में प्रधानमंत्री के द्वारा जिया जाता है जो मैं दिला चुका हूं पांच करूर से ज्यादा होगा इसका डिटेल में 26 तारी को यह पर के माध्यम से पता चले हैं यह बड़ी काम जो आप 5 साल में करना चाह रहे थे मलाल हो जो नहीं कर पाए या पिट्बो का मिले करेंगे कुछ ऐसा है जी दो तीन हम जो है मुझसे नहीं हो पाया उसके लिए मुझे बहुत खेद है और दुख भी है जानता के बीच में आपके माधम चे कहना चाहता हूं एक तो मेर सपना था कि हमारे बच्चे जिनके पास पैसे हैं वह आका अपनीम पराते हैं जो गरीब के बच्चेए हैं आच्छे इस कुर्मार नहीं कि पर आ थे हैं तो मैंने तीन-चार वार मान्य शिक्षा मंत्री श्री प्रश्नली मिला हूं धर्मेंदर प्रधान जी से शे जी पर आप यही आता है कि जमीन के आप हैं तो मैंने हमारे विद्वान जिला पधारी कारी है उनको लिखा हो कि आप कम से कम जगह का एकराइए अराटी में हैं काफी जगह है तो एक मलाल यह मुझे रहा गया कि मैं नहीं कर पाया एक दूसरा मलाल है 1984 में उस समय के चतरानन मिश्रा सहब हमारे उस समय के सरद्ये मंतरी किशी मंतरी थे और समीर महाशेट जी के पिताजी इराजकुमार महाशेट जी वी उस जो फॉंडेशन स्टोन में समली थे बहुत सारे रेकोर्ड के हम उने कॉलेक्ट करके यह भी मा ने किसी मंत्री भारत सरकार से बहुत बार उठाया उन्होंने जवाब दिया कि किसी विद्यालाई दो जगा प्राइबेट है एक बेनी पट्टी में है एक और एक जिला कहीं है मुझे दुख की साथ यह भी मलाल राजाएगा इसमें किसी कॉलेज का भी बहुत सिस्क्यार कि नहीं हुआ अगर आगे मुका मिलता है तो फिर उस पर काम किया जाएगा यह तो प्रियास रहेंगे अगर हमारे जनता भगवान मैं चुनाओ में अगर लगने जाओंगा जीत अगर हासिल की उनके आशिरवात से आप लोगों के सहयोग से तो मुझे वो दो सपना है दो सपना अगले पात बरसों में जरूर प्रा करोगा बात करते करते बात का प्रवाह र दूसरा है और एक दूसरा जो है सो राजक गटवंदन है आप आने वाले चुनाओ में अपने आपको गटवंदन से टिकट मिलेगा इसके प्रती कितना अस्वस्त अपने आपको पाते हैं देखिए सबसे पहले मैं आपको जानकारी देदू जम मेरी चुनाओ वही थी 2019 में उसनमे में हमारे आजरनी मुखमंत्री जी एंडिये के साथ इंडिये के साथ गटवंदन से हम चुनाओ लड़े थे और काफी मतों से मैं वीजाए हासिल किया था जो आपने पहले ही बताया कि एक रेकॉर्ड है जंजार बुर्चित्र के लिए अभी हमारे आजरनी मुखमं नेता वो है उनके साथ मैं हूनका सिपाही हूँ ओ जहां जाएंगे और जहां रहेंगे उजगा मैं रहूंगा कि मैं आपके माध्यमचा को अस्वस करना चाहता हूँ अपके नेता नितिश कुम्हेर जी है और उनमें आपकी आस्था निश्डा बनी हुई है तो आप उन पर विश्वास करके चलते हैं वो जहां रहेंगे जैसे रहेंगे उनी के साथ रहेंगे तो बहुत बहुत धनवाद इनसे आप बहुत सारी बाते सुनें बहुत लंबी बाते इनके मन में है जो लंबी बाते होती रहेंगी लेकिन फिर अगले प्रावपर हम आपसे मिलते हैं इनकी अन्य जो भी जानकारियां होगी वो भी हम मिलते रहेंगे फिलाल उमीद करते हैं क कि ये जन्ता जनारधन के पास पुना जो चुनाओ 2024 में लोग सभा कहोने वाला है उसमें आएंगे जिए तन बातन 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 सभी परकार की खबरों के लिए आप देखते रहिए भिहार 24 सच से सामना अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैन